बजारों में बड़ी हल्चल देखने को मिलती है या बजारों में बड़ी गिरावट देखने को मिलती है तो वो कैसे होता है कैसे बड़ी गिरावट आ जाती है कैसे बड़ी तेजी आ जाती है और मार्केट में इतनी बड़ी हल्चल होने के बाद सौंबार को आपका बजार क को बिल्कुल पूरा दिखते रही है अगर आपने अभी तक हमाई टेली ग्राम चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो टेली ग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे लिंक आपको वीडियो के आप हो मैं हूँ तो यहां पर देखें कुछ चीजे मैं आपको उताना चाहूंगा और यह चीजे देखें अगर आप देखोगे तो काफी जवदस्त आपको देखने को मिलेगी और काफी अच्छा डाटा आपको देखने को मिलेगा अब यहां पर देखोगे तो यहां पर सवाइन को मैं बजात यहां पर आपको देखने को मिल गास के यहां पर की तेजी आपकोस देखने को मिली थी जब आपकाइब 16 2000 के पार गया थास तो कि आगर आप देखोगे से काफी की बाइंग आपको देखने को मिली थी उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहां पर डाटा कितना अच्छा दिखाई दे रहा है दो तारीक को अगर आप देखोगे तो दो तारीक को फिर आप बोलोगे कि भाई इस जगह भी तो आपको 1540 करोड के असफस की बिकवाली दिखा फिर यहां पर अगर आप देखोगे तो छोटी छोटी आपको बिकवाली देखने को मिलेगी जे टोटल अगर बिकवाली अगर आप देखोगे तो यह टोटल बिकवाली देखे कितना आपको दिखाई देता है यहां पर आपको देखे 700 करोड के असफस की दिखाई देता है लेकिन अगर मैं बहुत कहूं इस जगा ये बाइंग की देखे जे वाला जो बाइंग आपको देखने को मिलेगा इस पाइंग का अगर आप टोटल लिका लोगे तो यहां पर देखे आपको जो टोटल देखने को मिलेगा वो कम से कम देखे 5,000 करोड के आसफास का दिखाई लेकिन बिकवाली का अगर आप लेवल देखोगे तो काफी कम बिकवाली देखे इस लेवलों पर आपको दिखाई दे रही है यानि जो बड़ा पैसा देखे मार्किट के अंदर एंटर हुआ है FIS का वो इतनी जल्दी भाहर आने के लिए तयार नहीं है और अगर आप इस इस ने अभी भी इतना माल खुलके खईदारी नहीं किये जितना देखे भारी निवेसकों ने यहां पर आपको करते हुए दिखाई दिये हैं जैसा कि आपने देखा था कि देखे जुलाई में अगर आप देखोगे तो डिया इस ने जो देखे बिकवाली की थी वो काफी भारी बिकवाली की थी लेकिन अभी यहां पर यहां पर पिलस में यह काफी अच्छी बात है क्योंकि देखे नीची की लेवल पर एक दिन पहले खईदा फिर दूसरे दिन बेचा लेकिन आप अगर देखोगे तो डाटा को देखे देखे डाटा कितना सही देखे आपको य बेचते जरूर है लेकिन उतना जादा नहीं बेचा जारा जितना जादा बेचना चाहिए अब देखे इसी जगह हम देख लेते हैं कि अभी हमने जो देखा था वो कैस का डाटा देखा था लेकिन अब हम जो देखेंगे वो एफेंडो का डाटा देखेंगे एफेंडो का मैं यहां पर आप देखोगे तो यहां पर देखने को मिले घा इंडेकस के अंदर बाइंग कर रहे हैं यानी अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको इंडेक्स का ऑप्सन देखने को मिला गया इंडेक्स का उप्सन ज्यादा था जो आपका ट्रेट होता वह हैजिंग के चलते होता है ठीक है अब यहाँ पर भी अगर आप देखने को मिलेगा कि जो बोई वाली वाइंग है जो आपका बजा देखे इस जगह 16000 को पार क उल्लीट है छोगने करने किना को अभी इतना इस जगह देखोंगे तो आपको कम से कम दिखें यहां पे 3,000 करोड के आसफस का माल देखने को मिल जाता है जो कि option में option में कितना माल है जे 3,000 करोड का माल है यह कभी ने कटेगा अब यह option में हम को जे देखना पड़ेगा कि option में इन होने देखे C E buying किया है या पी इजिंग करके चलते हैं क्योंकि है जिसलिए चलते हैं, बड़ा पैसा हादी, बड़ा पैसे को बड़ी हैजिंग चाही Hundred, यहांपे अगर आप देखोगे तो बड़ी हैजिंग के साथ दिहाए देते हैं. अब जैसे कि आगर आप होगे, तो आपने देखे, कितना लगाएं, 100 रुपे को हैजिंग करने के लिए 2,00,000 रुपे लगा हुए बिलकुल नहीं 100 रुपे को हैजिंग करने के लिए कितना चाहिए 200 रुपे चाहिए या 300 रुपे चाहिए लेकिन अगर आप इसी जगह आप देखे 3,00,000 रुपे मार्केट में लगाते तो तो तीन लाग रोपे को हैजिंग करने के लिए कम से कम भाई जगा आपको चाल से लेके पांच लाग या दो लाग तो चाहिए अगर आपको जॉइंग करना है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिशन में दिया कही है मैंने आप सभी के सामने डाव फीचर का चार्ट उप प्ला था कि वहीं जे सपोर्ट आपको दिखाई दे रहे हैं नीचे वाले जो कि मैं हर बार बात करता हूं 33,530 के असवस का इसका सपोर्ट है ऊपर की साइट का अगर जे रेजिस्टेन देखाऊगे तो जे रेजिस्टेन देखने को मिलेगा जो कि अगर मैं बात करूं पता होगा है कि जो आपका रेजिस्टेन होता है वो आने वाला क्या हो जाता है सपोर्ट हो जाता यह प Fr. यहां पे एगर आप देखो गए तो देखे एक वढ़ील ब्रेकट desire में मिलता हुए दिखाई देरा और बजर all time hard मारत तो दिखाई दिया कितने का हाई मारा इस जगह इसका हाई मैं आपको दिखाना चाहूंगा 35,238 के आसपर का देखे इसने हाई मारा है और जगह कि अगर मैं बात करूं तो जो इसका चलते हूँ दिखाई दे रहा है वह देखे 60 से 60 पे अपना बुलीश होता है और अपना चलना है 57 के आसपर यानि आसवाल दाउन 3 पे सांस 50 पास 1 बुलीस से फास 1 देखिए कि या स संद पास क्योंकि इस ने कितने खन रहा है 35 haudля 238 के और क्लोजिंग तया कि इस उससे पे सब्सक्रें दिया है यानि ऊपर से थोड़ा इसमें गिरावट देखने को मिला कितने पॉइंटों के आसपस देखने को मिला इसके गिरावट तीस पॉइंटों के आसपस तो जो तीस पॉइंट की आपको माइनस में गिरावट देखने को मिली उसी में देखिए यह आपका RSI भी नीचे क की साइट आता हुँ दिखाई दिया तो एक चीज काफी अच्छी दिखाई दिया रही है कि डाव फीचर आपको आल टैम हाइप है और इसमें बिरेक आउट भी मिलाए लेकिन उसी जगह अगर मैं बात कहूं नेक डेस्क की तो जी देखिए नेक डेस्क का आपको चार्ट दे संदाल को लेकिन इसका एगर आप पैटन देखूगे तो इसका पैटन ही इसी हिसाव से चलता है कि यहां quería हाई मला दूस्य दिन गिरावट इस जगह हाई मला नेए दूसे दिन गिरावट तो अब अब की बार जो उसना नया हाई वार। उसके बाद फिर गिरावट तो जी आई टी सेक्टर आई टी सेक्टर के लिए कई ने कई दिक्कत आती है जब आपको नेक डेस्ट में गिराबर देखने को मिलती है वाखी काफी अच्छा तेजी ऐसा नहीं है कि इंडिया के बजारी आपको अल्टेम हाई पर दिखा दे रहे हैं आप अगर अमेरिकी के बजारो तो क्योंब के चार्ट देखो गому तो वहां पर भी आपको तसा न तो इसी तरीके से देंखे मार्केश चला आज है अगर आप देखो गए जेह हाइ जेह लो जेह अगए है कि समझें के निपटी के चार्ट को आप समढ लीजिये निपटी के चार्ट अभी चुलेट जो किया था उसके बाद भी अगर आप देखोगे तो एक बड़िया ब्रेक आउट इस जगह समझते देखें अभी क्या हुआ अभी अगर आप देखोगे तो जेके आपका कंसुलेट हो रहा था अगर मैं बात कहूं तो काफी लंबे समय तक कंसुलेट हुआ ह खाफी लंबा समय इसने बिताया है जे कंसुलेट में कंसुलेट होने के बाद देखें इसमें एक ब्रेक आउट देखने को मिला जो कि 15,900 क्या स्वास का था ठीक है इसने हाई कितने का मारा all time हाई कितने का मारा 16,545 क्या स्वास अब इसमें एक बात आप समझें कि अगर ज यहां पर देखोगे तो यहां पर जिस गैप को फिल करेगा हमने जब भी अगर आपने देखा थो पुदीशन के ब्ल्कुल अभी आपको बताइब अब वीडियो को पीछे जाके देख लीजिए जब वो position open है अगर वो position कटेगी तो बजार फिर इस level के नीचे तक आ सकता है complete video मैंने आपको bank nifty or nifty का बना दिया है उसको जाके देख लीजिए वाकि long term के लिए अगर आप सोचोगे तो long term के लिए अभी भी बजार काफी अच्छी तेजी के साथ है अगर मैं long term का इसका target लिका लूँ तो आपका बजार अभी भी 16,500 के something जा सकता है लेकिन कैसे जाएगा इसको मैं आपको बता दीता हूँ एक correction आएगा आपके ऊपर है कि आप correction का wait करना जानते हो कि नहीं जानते है अगर आप correction का wait करना जानते हो तो correction पर आप buying कर सकते हो अगर आपको जल्द बाजी में buying करना है तो आप अभी भी कर सकते हो उसमें loss होने के ज़्यादा chance आपको देखने को मिलते है ठीक है बाकि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए एक बात और बोलना चाहूँगा आपसे कि आप buying करना चाहते हो तो एक इसके लेवल के उपर buying कीजिए या फिर correction आने का wait कीजिए जो की कम से कम आपका correction आ सकता है इस जगह जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा 16,000 के आसबस का correction आ सकता है जैहिन बनने बाता हूँ